Hey guys, welcome to my channel Kavya's world. आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ एक नई वीडियो। जैसे कि मैंने आपको हिंदी में व्यंजन व्यंजन करा दिए थे क से लेकर यहाँ तक, तो मैंने ये सारे व्यंजन करा दिए हैं आप लोगों को। और अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी हैं अभी तक तो जल्दी से जाके मेरे चैनल पे देख लीजिए, या फिर मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगी। तो ये मैंने सारे करा दिए हैं। अब हम करेंगे स्वर। तो हमने व्यंजन तो कर ही लिए हैं, अब हम करेंगे स्वर। स्वर तो ये है हमारे स्वर, जिसमें ग्यारह स्वर होते हैं अ से लेके अह तक। तो इस वीडियो में मैं आपको अ और आ स्वरों के बारे में बताऊंगी कि उन्हें लिखते कैसे हैं और उनसे कौन-कौन सी चीज़ें होती हैं। तो चलिए देखते हैं स्वर। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे अक्षर अ। अ से अलमारी, अ से अचकन, अ से अमरूद, अ से अनार, अ से अजगर। अब हम देखते हैं इसकी कुछ और पिक्चर्स। अ से अनानास, अ से अनार और अ से अजगर। अब हम देखते हैं इस अक्षर अ को कैसे लिखते हैं। तो पहले की तरह ही हम अक्षर अ को सबसे पहले एक पोएम की तरह थ्रू पढ़ेंगे, सीखेंगे, लिखेंगे एंड याद करेंगे। तो ये बहुत ही इजी हो जाएगा सबके लिए। और हम इसे सबसे पहले डॉट पे लिखेंगे, डॉट्स पे लिखना सीखेंगे, फिर हम उसे बिना डॉट के लिखना सीखेंगे। एंड यस, आप ये बात ज़रूर ध्यान रखें कि आपके बच्चे एक दिन में ही ये सब कुछ नहीं कर पाएंगे। उन्हें एक दो हफ्ते का टाइम दीजिए कि यस, एक हफ्ते में वो बिल्कुल परफेक्ट हो गए हैं एक काम के लिए, तो then दूसरे अक्षर के पास जाइए। जैसे कि आप ये दो अक्षर एक हफ्ते में ले सकते हैं, क्योंकि ये दोनों अक्षर बहुत ज़्यादा सिमिलर हैं, ये दोनों अक्षर एक जैसे हैं, इसलिए आप ये दो अक्षर एक साथ ले सकते हैं। तो अब देखते हैं हम अक्षर अ को कैसे लिखते हैं। तो बाबा जी की पहले आधा चाँद बनाएँगे हम बाबा जी का, इस तरीके से आधा चाँद हम ऐसे बनाएँगे। फिर आधा जो हमने एक और चाँद बनाया है उसकी हम एक पूंछ निकाल देंगे। तो इस तरीके से हम एक आधे चाँद की ऐसे पूंछ निकाल देंगे। फिर बाबा जी की एक छोटी सी गिरी हुई छड़ी, बाबा जी की एक बड़ी सी छड़ी और ऊपर आधी छत। तो इस तरीके से एक बार फिर से देख लेते हैं। बाबा जी का आधा चाँद, फिर एक और आधा चाँद और उसमें जुड़ी बंदर की पूंछ, फिर बाबा जी की एक छोटी सी छड़ी, एक बड़ी सी छड़ी में जुड़ी और ऊपर छत। एक बार फिर से देख लेते हैं। बाबा जी का आधा चाँद, सॉरी, बाबा जी का आधा चाँद, एक और आधा चाँद और उसमें से एक छड़ी गई और बड़ी छड़ी में जड़ी जुड़ी और एक ऊपर आधी छत बन गया। देखो कितना इजी काम है एंड हम इसे बहुत इजीली कर सकते हैं। अब हम देखते हैं अक्षर अ को कैसे लिखना है। इससे क्या-क्या पिक्चर्स होती हैं या फिर इससे हम क्या-क्या कर सकते हैं या फिर इसमें क्या-क्या, इससे क्या-क्या चीज़ें होती हैं। आ से आग, आ से आम, आ से आलू और आ से आठ और अ से आइसक्रीम। तो अब देखते हैं इस अक्षर आ को कैसे लिखना है। तो इसी प्रकार लिखना है। बाबा जी की, बाबा जी का आधा चाँद, एक और आधा चाँद और एक बंदर की पूंछ, फिर एक छोटी सी छड़ी और बाबा जी की बड़ी सी छड़ी, एक और बड़ी सी छड़ी और ऊपर छत। तो इस तरीके से आप ये इजीली बनवा सकते हैं। एक बार फिर से देख लेते हैं। बाबा जी का आधा चाँद, एक और आधा चाँद, बंदर की पूंछ, ठीक है, फिर एक छोटी सी छड़ी, एक और दो और बाबा जी की छड़ी और ऊपर छत। इतना इजी है। फिर से करते हैं। बाबा जी की छड़ी, सॉरी, बाबा जी का आधा चाँद, उनका एक और आधा चाँद, बंदर की पूंछ, छोटी सी छड़ी, एक बड़ी सी छड़ी, एक और बड़ी सी छड़ी और ऊपर छत। इतना इजी है, इसे हम इजीली लिख सकते हैं।
तो होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, thanks for watching.